तो वहीं Delhi में कोरोना महामारी की पांचवी लहर के चलते बंद किए गए School, कॉलेज, अन्य शिक्षण संस्थान और जिम फिर खोलने का फैसला यहां पर ले लिया गया है। दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की बैठक में कोरोना की सुधरती स्थिति को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। दरअसल लंबे समय से दिल्ली के शिक्षण संस्थान और जिम से जुड़े लोग इसकी मांग कर रहे थे। वहीं रात्रि कर्फ्यू की समय सीमा भी एक घंटे कम कर दी गई है। आपको जानकारी दे दें कि रात्रि कर्फ्यू का समय रात 10 बजे से बढ़ाकर 11 बजे तक कर दिया गया है। School में बच्चों को कोरोना की हर गाइडलाइन का पालन करना होगा। वहीं जिन शिक्षकों को टीका नहीं लगा है उन्हें School में प्रवेश भी नहीं मिलेगा। फिलहाल राहत जरूर दी जा रही है, लेकिन अभी भी कोरोना गाइडलाइंस का पालन यहां पर करना होगा, क्योंकि थोड़ी सी लापरवाही के बाद यह आंकड़ा जो कम हुआ है पहले के हिसाब से वो फिर से बढ़ सकता है, जिसको लेकर अब कॉलेज जिम फिर से खोलने की परमिशन यहां पर दे दी गई है, लेकिन कोविड गाइडलाइंस का पालन करने के साथ ही School, कॉलेज और जिम फिर से खोले जाएंगे।
जब हाइब्रिड क्लासेस बंद कर दी जाएं और केवल फिजिकल क्लासेस, ऑफलाइन क्लासेस ही चलें। लेकिन फिलहाल 7 तारीख से 9वीं से 12वीं के School खुलेंगे और वो हाइब्रिड क्लासेस भी चलती रहेंगी उनकी। आठवीं क्लास या उससे नीचे, नर्सरी से 8वीं क्लास तक के School उसके अगले हफ्ते से खोल दिए जाएंगे, अगले मंडे से, यानी कि 14 तारीख से 8वीं से नीचे के सभी School, 8वीं और उससे नीचे के सभी क्लासेस के School खोल दिए जाएंगे। इससे पहले एक हफ्ते में स्कूलों को कहा गया है कि वो तैयारी करें School को खोलने की, और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि नर्सरी से 8वीं तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए जो भी टीचर्स आएंगे, वो चाहे गवर्नमेंट School में हो या प्राइवेट में, वो सब के सब वैक्सीनेटेड होने चाहिए, उन सब ने वैक्सीन लगवाई होनी चाहिए। दूसरी बात कॉलेजेस को संबंध में है। Delhi में कॉलेजेस भी लगातार बंद हैं और बड़े-बड़े कॉलेजेस में दाखिला लेने वाले बच्चे अपने घर के छोटे-छोटे कमरों से बैठ के पूरी ग्रेजुएशन पूरी कर ले रहे हैं, दो-दो साल निकल गए हैं उनके। इसलिए आज ये फैसला लिया गया कि इस मंडे से यानी 7 तारीख से Delhi के सभी कॉलेजेस भी खोल दिए जाएंगे। और अब कॉलेजेस को कहा गया है कि वो ऑफलाइन क्लासेस चलाएंगे, अब उनकी ऑनलाइन क्लासेस नहीं चलेंगी, बल्कि सब के सब अब ऑफलाइन क्लासेस चलाएंगे। कॉलेजेस के लिए अब ये ज़रूरी होगा कि वो अपना ऑनलाइन क्लास बंद करके ऑफलाइन मोड में आएँ। 7 तारीख से ये सिस्टम चालू हो जाएगा। Night Curfew में अभी Night Curfew जारी रहेगा, लेकिन उसका टाइम अब 11 बजे से होगा। पहले 10 बजे से होता था, अब Night Curfew 11 बजे से शुरू होगा। सभी रेस्टोरेंट्स जो अभी 10 बजे तक अलाउड थे, लेकिन उनको 10 बजे के बाद कर्फ्यू के चक्कर में जल्दी बंद करा दिया जाता था, पुलिस भी उनको जल्दी बंद करा देती थी। तो अब ये निर्णय लिया गया है कि सभी रेस्टोरेंट्स 11 बजे तक खुलने अलाउड होंगे। 11 बजे से Night Curfew होगा, लेकिन 11 बजे से पहले किसी रेस्टोरेंट को फोर्सफुली बंद नहीं किया जाएगा। 11 बजे तक सभी रेस्टोरेंट्स संचालित हो सकेंगे।
तीसरा एक एक निर्णय ये लिया है कि सभी ऑफिसेज अब 100 परसेंट अलाउड होंगे। अभी तक 50 परसेंट की कैपेसिटी में अलाउ किया गया था, अब सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट ऑफिसेज 100 परसेंट कैपेसिटी के साथ फंक्शन कर सकेंगे। जिम, स्पा और स्विमिंग पूल ये भी अब खोलने अलाउ होंगे मंडे से। तो जो जिम संचालकों की मांग थी, स्पा वालों की और स्विमिंग पूल वालों की मांग थी, और ख़ासतौर से जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं स्विमिंग वगैरह के लिए, उनके लिए बड़ी मुसीबत थी। तो अगले मंडे से 7 तारीख से जिम, स्पा और स्विमिंग पूल भी खोल दिए जाएंगे, अलाउड हो जाएंगे।
तो चलिए दिल्ली में क्या कुछ खुलने वाला है, क्या कुछ नहीं खुलेगा, इसको लेकर ग्राफिक्स के जरिए एक नजर डालते हैं और आपको समझाते हैं। 7 फरवरी से दिल्ली में School खुलेंगे। 9 से 12वीं तक के School खुल पाएंगे। पाबंदियों के साथ दिल्ली में School खुलेंगे। कॉलेज, जिम को भी खोलने की परमिशन दे दी गई है। Night Curfew लागू रहेगा। Night Curfew के समय में बदलाव हुआ है। Night Curfew की समय सीमा में एक घंटे की कमी।